Hi guys, this is Naveed Khan and you are watching English with Naveed Khan. दोस्तों प्रीवियस वीडियो में हमने प्रेजेंट Continuous tense learn किया था जिसमें मैंने आपको कुछ examples भी दिए थे, but in today's video we are gonna learn past continuous tense. तो आज के इस वीडियो में हम past continuous tense की बात करेंगे जिसकी आइडेंटिफिकेशन है रहा था, रही थी और रहे थे। देखिए ये जो tense है ये बिल्कुल हमारे प्रेजेंट Continuous tense की तरह ही है, बस इसमें डिफरेंस क्या है, हमने उसमें रहा है रही है पढ़ा था, यहाँ पर हम रहा था रही थी पढ़ेंगे। यानी कि जो भी हमने सेंटेंस प्रेजेंट Continuous tense में सीखे थे बस उसमें रहा है की जगह हमें रहा था जोड़ देना है। आइए इसका स्ट्रक्चर देख लेते हैं। देखिए स्ट्रक्चर हमें सब्जेक्ट use करना है, was were use करना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी use करनी है, ऑब्जेक्ट use करना है। सिमिलर थिंग इसमें यह है, यानी कि सेम बात इसमें यह है कि हमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आईएनजी use करनी है। हमने जो प्रेजेंट Continuous tense पढ़ा था उसमें भी हमने आईएनजी लगाई थी। अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है, चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है प्रीवियस वीडियो को। और मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस कोर्स को Day-1 से देखिए, ठीक है। was were कहां पर use करते हैं ये मैं आपको अभी बता देता हूं। इससे पहले हमने एक use ऑफ was were और पढ़ा था जिसमें हमने विदाउट एनी वर्ब सेंटेंस बनाना सीखा था, जिसके साथ हमने या तो हमने नाउन use किया था या फिर एडजेक्टिव use किया था। जैसे कि वो एक डॉक्टर था, he was a doctor, तुम मेरे दोस्त थे, you were my friend, मैं एक अच्छा लड़का था, I was a good boy, मैं अपने घर पर था, I was at home, she was my best friend. इस तरीके के सेंटेंस हमने बनाना सीखे थे जहां पर हमने वर्ब use नहीं करी थी। But in past continuous tense we have to use verb. तो past continuous tense में हमें वर्ब use करना है, बिना वर्ब के हमें सेंटेंस नहीं बनाने हैं। So let me explain where to use was and were. ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ was कहाँ पर use करना है। देखिए आई के साथ, ही के साथ, शी के साथ, इट के साथ सिंगल नेम या फिर कोई सिंगुलर सब्जेक्ट हो, यानी कोई एक हो, तो उसके साथ हमें was use करना है। यू के साथ, वी के साथ, दे के साथ कोई प्लूरल नेम या फिर कोई प्लूरल सब्जेक्ट हो, then we have to use were, उसके साथ हमें were use करता है। जाइएगा नहीं कहीं, मैं आपको अभी बहुत सारे examples देने वाला हूं इसको, जिससे आपको बिल्कुल क्लियर हो जाएगा past continuous tense में किस तरह के सेंटेंस बनाने हैं, कैसे हेल्पिंग वर्ब use करना है। चलिए शुरू करते हैं। सो our first example is मुझे बुखार हो रहा था। मुझे यानी आई, आई के साथ हमें use करना है was. बुखार होना, बुखार होना मैंने आपको ये वर्ड मीनिंग्स पढ़ाए थे, वोकेबलरी पढ़ाई थी, उसमें ये वर्ड पढ़ाया था कि बुखार होने का मीनिंग होता क्या है। तो यहां पर हो जाएगा I was suffering, suffering from fever होता है बुखार होना, तो यहां पर सफरिंग फ्रॉम फीवर हमें यहां पर लिख देना है।
आपको करना क्या है, मनी मन आपको ये सेंटेंस ट्रांसलेट करने हैं। जैसा कि मैं आपको हर बार कहता हूं तो आपकी आपको प्रैक्टिस हो सके और आप कोशिश करिए कि बहुत जल्दी ये ट्रांसलेट सेंटेंस करने की। हम मजाक कर रहे थे, हम के साथ वी, वी के साथ हमें use करना है वर। मजाक करना किड होता है तो यहाँ पर किडिंग हो जाएगा, we were kidding. तो मेरा भाई यानी क्या हो जाएगा यहाँ पर, my brother. मैं अपने सिर्फ एक भाई की बात कर रहा हूं तो ये सिंगुलर होगा। अगर मैं यहाँ पर कहता मेरे भाई बड़ी बड़ी बातें कर रहे थे, that means I am talking about more than one, तो उसका मतलब है कि मैं एक से ज्यादा की बात करता हूं वहां पर, ठीक है। तो यहाँ पर my brothers हो जाता और उसके साथ वर लगता, तो क्योंकि यहाँ पर सिर्फ एक की बात कर रहा हूं, यहाँ पर वॉज आएगा। My brother was, बड़ी बड़ी बातें करना, मेक टॉल टॉक्स होता है बड़ी बड़ी बातें करना, तो यहां पर हो जाएगा मेल मेकिंग टॉल टॉक्स, ठीक है। तुम्हारा दोस्त छोटी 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 बातें कर रहा था, तुम्हारा दोस्त एक है, सिंगुलर सब्जेक्ट है यहां पर, तो your friend was making small talks. ये सारे वर्ड मीनिंग्स मैंने आपको वोकेबलरी वाली क्लास में कराए थे, अगर आपने मिस कर दिए हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में आप देख सकते हैं। मैं सो रहा था, I was sleeping. हम चाय पी रहे थे, वी, वी के साथ वर, चाय पीना ड्रिंक लगा सकते हो पीने के लिए, या फिर आप टेक भी लगा सकते हो, हैव भी लगा सकते हो, जो आपकी इच्छा वो लगा दीजिए। मैं यहाँ पर ड्रिंक use कर दे रहा हूँ because we are beginners, अभी हम बिगिनर्स ही हैं, ठीक है। इंग्लिश सीखना हमने शुरू ही किया है। So we were drinking tea. हम सपना देख रहे थे, we were dreaming. बच्चे परीक्षा को हल्के में ले रहे थे, children were taking exams lightly. मैं मैच को गंभीरता से ले रहा था, I was taking match seriously. गंभीरता से का मतलब होता है सीरियसली। वह टेंशन ले रहा था, वह यानी कि he was taking tension. आप गलती कर रहे थे, you were making a mistake.
तुम बात का पतंगड़ बना रहे थे, you were making a fuss. विद्यार्थी बहाने बना रहे थे, विद्यार्थी मीन्स स्टूडेंट्स वर, बहाने बनाना मेकिंग एक्सक्यूजेस। आकाश तुम्हारा मजाक उड़ा रहा था, Akash was making fun of you. मुझे देर हो रही थी, I was getting late. उसे गुस्सा आ रहा था, she was getting angry. हम बोर हो रहे थे, हम ऊब रहे थे यानी कि हम बोर हो रहे थे, we were getting bored. आप यहां सो रहे थे, you were sleeping here. मैं कुछ पूछ रहा था, I was asking something. तुम कुछ पूछ रहे थे, you were asking something. वो कुछ पूछ रहा था, he was asking something. हम कुछ पूछ रहे थे, we were asking something. वह कुछ पूछ रही थी, she was asking something. आप सही कह रहे थे, you were saying right. मेरी मम्मी खाना बना रही थी, मेरी मम्मी यानी my mother was cooking food. हम इंग्लिश सीखने जा रहे थे। देखिए यहाँ पर दो वर्ब आ गए, यहाँ पर सीखना भी वर्ब है और जाना भी वर्ब है। तो हमें जब भी दो वर्ब आए, लास्ट वाली वर्ब हमें पहले use करनी पड़ती है। जैसे मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर we were, last वाली वर्ब है हमारा जाना, तो यहाँ पर गोइंग आ जाएगा। उसके बाद जो भी हमारी सेकंड वर्ब होगी टू लगाकर हमें उसे use कर देना है। We were going to learn English. ठीक है, जब भी दो वर्ब आए, मैंने आपको पहले भी बताया था कि जहां पर भी दो वर्ब आ जाए हमें लास्ट वाली वर्ब जो मेन वर्ब होती है वो पहले use करनी पड़ती है, और जो भी एक्शन होगा, चाहे आईएनजी लगानी हो, थर्ड फॉर्म लगानी हो, फर्स्ट फॉर्म लगानी हो, सेकंड फॉर्म लगानी हो, वो लास्ट वाली वर्ब पर होगा। उसके बाद टू लगाकर हमारी जो भी वर्ब होगी सेकंड, वो हमें use कर देनी है। तो हम खेलने जा रहे थे, we were going to learn English. तुम खेलने जा रहे थे, you were going to learn English. ठीक है, इसी तरीके से एक और एग्जाम्पल देख लेते हैं। यहाँ पर मैं आपसे मिलने आ रही थी, यहाँ पर भी दो वर्ब है, मिलने और आना। ठीक है, तो यहाँ पर कैसे हम इसको ट्रांसलेट करेंगे, I was लास्ट वाली क्या है, आना, तो यहाँ पर कमिंग, कम पर I N G हो जाएगा कमिंग, तो उसके बाद टू लगाया, मिलने यानी कि मीट। तो दो वर्ब के बीच में हमें हमेशा हम टू लगाते हैं। आपसे I was coming to meet you. लोग क्रिकेट खेलने जा रहे थे, यहाँ पर भी एक तो वर्ब है खेलने और दूसरा है जाना। तो पीपल प्लूरल होता है, आपको पहले भी बताया था मैंने, पीपल के साथ वर्ब लगाएंगे। People were going to play cricket, play cricket. वह मेरा इंतजार कर रही थी, she was waiting for me. हम कुछ सोच रहे थे, we were thinking something. सारा म्यूजिक सुन रही थी, Sara was listening to music. तो ये अब बात करते हैं नेगेटिव। नेगेटिव सेंटेंसेस जगह जैसा कि आप जानते हैं वो होते हैं जिनमें हम नॉट लगाते हैं यानी नहीं लगाते हैं। तो यहाँ पर मैं स्ट्रक्चर नहीं बता रहा हूँ क्योंकि मैं दो तीन बार मैं आपको बता चुका हूँ कि किस तरीके से अफर्मेटिव बनता है, नेगेटिव बनता है, इंटेरोगेटिव बनता है, इंटेरोगेटिव प्लस नेगेटिव बनता है, डब्ल्यू एच फैमिली बनता है, W H family plus negative बनता है। तो, तो आप थोड़ा सा क्रिएटिव बनिए और स्ट्रक्चर को खुद ही बनाना सीखिए। तो मैंने आपको बताया था जब भी हम नेगेटिव सेंटेंस बनाते हैं तो हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट आ जाता है। यहाँ पर हमारे हेल्पिंग वर्ब है was were, तो हमें was were के बाद बस नॉट लगा देना है। तो जैसे कि एग्जाम्पल है यहाँ पर, आप झूठ नहीं बोल रहे थे, यहाँ पर हो जाएगा you were, वर के बाद हमें क्या लगाना है, नॉट। तो नेगेटिव के लिए यहाँ पर हमने not subject के हेल्पिंग वर्ब के बाद लगा दिया है। You were not, झूठ बोलना, telling a lie, you were not telling a lie. मुझे बुखार नहीं हो रहा था, I was not suffering from fever. हमें देर नहीं हो रही थी, we were not getting late. मैं आपको नहीं डांट रहा था, I was not scolding you. मैं गलती नहीं कर रहा था, I was not making a mistake. मैं आपको नहीं बुला रहा था, I was not calling you. Dinesh सपना नहीं देख रहा था, Dinesh was not dreaming.
मैं बहाना नहीं बना रहा था। I was not making an excuse. वह मेरा मजाक नहीं उड़ा रही थी। She was not making fun of me. मुझे गर्मी नहीं लग रही थी। I was not feeling hot. मैं आपका समय बर्बाद नहीं कर रहा था। I was not wasting your time. हम नहीं हंस रहे थे। We were not laughing. लोग काम नहीं कर रहे थे। People were not working. मेरे पिताजी को गुस्सा नहीं आ रहा था। My father was not getting angry. Dhoni cricket नहीं खेल रहा था। Dhoni was not playing cricket. तो दोस्तों इस वीडियो में हमने सीख लिया है अफर्मेटिव और नेगेटिव सेंटेंसेस बनाना। ये हमारे past continuous tense का पार्ट वन था, तो पार्ट टू आप नेक्स्ट वीडियो में देख पाओगे। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी और past continuous tense में अभी आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगी। तो दोस्तों अगर वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो, वीडियो अगर अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट करके बताएं कि ये वीडियो कैसी थी। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you so much for watching this video.